चार हज़ार रुपए के हिसाब से देखें तो यहाँ पर smart watch little bit. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और अभी के लिए क्या है कि इंडियन smart watch मार्केट में बाढ़ आई हुई है। काफ़ी सारे डिफरेंट ब्रांड्स अपने अपने स्मार्ट वॉचेस लॉन्च कर रहे हैं, खासतौर से अफोर्डेबल प्राइस सेगमेंट के काफ़ी सारे स्मार्ट वॉचेस लॉन्च हो रहे हैं। और वो क्यों? बिकॉज ऑफ यंग जनरेशन के अंदर अभी के लिए क्रेज बहुत ज़्यादा बढ़ गया है स्मार्ट वॉचेस को लेकर। और शायद मैं भी थोड़ा सा यंग लग रहा हूँ आज। वैसे आज है मेरे पास नॉइस का latest smart watch Noise Fit Evolve 2। First sale में ही मैंने इसको ऑर्डर किया था और इसकी खास बात यह है कि चार हज़ार रुपये से कम के प्राइस में इसके अंदर मिलता है Amoled Display. लेकिन खाली Amoled Display से काम नहीं बनता है, बाकी सारी चीज़ें देखेंगे क्या खास है इसके अंदर, क्या अच्छा है क्या बुरा है, जिस प्राइस में मिलता है ओवरऑल आपके लिए वैल्यू फॉर मनी रहेगा कि नहीं। तो स्टार्ट करते हैं इसकी Unboxing से। तो बॉक्स मिलता है कुछ इस तरीके से, नॉइस की branding, Noise Fit Evolve 2 model name, साथ में smart watch का पिक्चर, फिटनेस smart watch यहाँ पर दिया हुआ है, साइड में design in India, number one wearable watch brand in India twenty twenty यहाँ पर दिया हुआ है, इंडिया मोस्ट प्रॉमिसिंग ब्रांड भी यहाँ पर दिया हुआ है। पीछे की तरफ कुछ की फीचर्स, स्पेसिफिकेशंस वगैरह और ऐप के बारे में बताया गया है, जिन सब की बात आगे वीडियो में आपसे करने वाले हैं। फिर भी अगर आपको चाहिए तो वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। साथ में यहाँ पर साइड में दिया हुआ है product name, model name, box contents की डिटेल, कस्टमर केयर की डिटेल, इंपोर्टेड मार्केटेड बाय की डिटेल, कंट्री ऑफ ओरिजिन है चाइना, मतलब कि मेड इन चाइना प्रोडक्ट है। बाकी एमआरपी है यहाँ पर सेवन ट्रिपल नाइन, लेकिन आपको ये रेगुलर प्राइस में थ्री ट्रिपल नाइन मतलब कि चार हजार में एक रुपए कम का मिलने वाला है। बॉक्स को ओपन करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर रखा हुआ मिल जाता है, ये कुछ नहीं है, इसके नीचे है ये एक एनवलप जैसा जिसके अंदर मिल जाता है कुछ डॉक्यूमेंटेशन, ब्रांड की तरफ से वेलकम कार्ड है, कुछ स्टिकर्स भी यहाँ पर मिलते हैं नॉइस के, नॉइस मेकर वगैरह, सुनो दिल का शोर, एक यूजर गाइड। नेक्स्ट मिल जाता है अपना smart watch और साथ में यहाँ पर मिलता है इसको चार्ज करने के लिए यूएसबी ए टू मैग्नेटिक वाला चार्जिंग केबल। अब नेक्स्ट कुछ भी नहीं है तो वापस से आ जाते हैं अपने smart watch पर और फटाफट से इसको सेटअप कर लेते हैं। तो यहाँ पर ऑन करते ही नॉइस की ब्रांडिंग दिखती है, साथ में बारकोड दिख जाता है। इसको स्कैन करके आप एंड्रॉयड वाले फोन या फिर आईफोन के अंदर नॉइस फिट ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, या फिर चाहें तो डायरेक्टली प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर में सर्च करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। और फिर आपको कुछ नहीं, नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है, अपना हाइट वेट वगैरह, डेट ऑफ बर्थ वगैरह फिल करके प्रोफाइल सेट करना है और बड़े आराम से आप इसको सेटअप कर पाएंगे। नेक्स्ट अभी के लिए स्टार्ट करें इसके डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो ये जो smart watch है सर्कुलर शेप के डायल के साथ में आता है, ब्लैक कलर वाला वेरिएंट है मेरे पास, इसके अलावा पिंक और सिल्वर कलर में भी अवेलेबल है, तो आप अपने चॉइस के हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। टॉप पर यहाँ पर ग्लास दिया हुआ है, साइड में मेटल का फ्रेम है और पीछे की तरफ यहाँ पर पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक की केसिंग दी हुई है। पीछे की तरफ नॉइस की ब्रांडिंग, कुछ और डिटेल्स वगैरह, साथ में कुछ सेंसर्स वगैरह और चार्जिंग पॉइंट्स दिए हुए हैं। डिटैचेबल स्ट्रैप्स मिलते हैं जो कि सॉफ्ट सिलिकॉन मटेरियल के बने हुए हैं, अच्छी क्वालिटी के हैं, स्किन फ्रेंडली मटेरियल है। जो लॉकिंग मैकेनिज्म है ये मेटल का है। साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं नॉइस की ब्रांडिंग, नॉइस का लोगो स्ट्रैप के ऊपर भी दिया हुआ है और इतने सारे होल्स यहाँ पर दिए हुए हैं जिसकी वजह से रिस्ट में जब पहनते हैं तो बड़े आराम से फिट हो जाता है smart watch. साथ में smart watch लाइट वेट भी है तो कंफर्टेबल रहता है और five A T M water resistant certification भी यहाँ पर दिया हुआ है, तो पानी वानी में अगर भीग जाता है, डूब जाता है तब भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली। तो ओवरऑल डिजाइन बिल्ड क्वालिटी के बारे में तो यही बोलूंगा मैं, प्राइस के हिसाब से अच्छा है। नेक्स्ट smart watch के डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर मिलता है एक वन पॉइंट टू इंचेस का Amoled Display, जिसका रेजोल्यूशन है 390 बाई 390 पिक्सल्स का। और Amoled Display है तो जैसे कि आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कलर्स वगैरह काफ़ी पंची रहते हैं, ब्लैक डीपर ब्लैक दिखता है, साथ में जो शार्पनेस के लेवल्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं डिस्प्ले के अंदर। तो इंडोर में शेड में अगर smart watch को इस्तेमाल करेंगे तो डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव दिखता है। इसके अलावा डायरेक्ट सनलाइट में आउटडोर में भी smart watch को इस्तेमाल करेंगे तो वहाँ पर भी डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा विजुअल रहता है, ब्राइटनेस के लेवल्स अच्छे हैं। बस एक जो दिक्कत है वो है डिस्प्ले के साइड में मिलने वाले बॉर्डर्स, मतलब कि बेजल्स, ये काफ़ी ज़्यादा थिक हैं और इसकी वजह से ये जो डिस्प्ले एरिया है वो काफ़ी कम लगता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि Amoled Display है जिसकी वजह से डीपर ब्लैक मिलता है और जब कोई ब्लैक कलर का वॉच फेस या फिर जो इसका ऑलवेज ऑन वाला वॉच फेस है ये जब लगा हुआ रहता है तो पूरा ही डिस्प्ले लगता है। मुझे लगता है डिस्प्ले थोड़ा सा और बड़ा होता तो बेहतर होता, लेकिन जो टच रेस्पॉन्स है ये मैं बोलूँगा काफ़ी ज़्यादा रेस्पॉन्सिव है, अच्छे से काम करता है touch screen. Next smart watch के फीचर्स और ओएस की बात करें तो यहाँ पर बेसिक नॉइस के smart watch ओएस मिलता है। सिंपली होम स्क्रीन पर टैप एंड होल्ड करके आप वॉच फेसेस के बीच में स्विच कर सकते हैं। टोटल सिक्स वॉच फेसेस मिलते हैं smart watch के अंदर, लेकिन इन छह वॉच फेसेस के अलावा और भी काफ़ी सारे वॉच फेसेस हैं जो कि नॉइस फिट ऐप के अंदर मिलते हैं और डायरेक्टली ऐप के जरिए यहाँ पर वॉच फेस को स्विच कर सकते हैं। और वॉच फेसेस में बोलूँगा कई सारे मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। बाकी और फीचर्स की बात करें तो ऊपर से नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल मिलता है, जहाँ पर के डिफरेंट ऐप्स वगैरह के नोटिफिकेशन, मिस्ड कॉल वगैरह के डिटेल्स वगैरह मिल जाएंगे, मैसेज वगैरह को रीड कर सकते हैं। क्विक रिप्लाई का ऑप्शन भी यहाँ पर बताया गया है लेकिन मुझे नहीं मिला। राइट में स्वाइप करेंगे तो वेदर इन्फॉर्मेशन, वेदर फॉरकास्ट मिल जाता है। थोड़ा सा और राइट में स्वाइप करेंगे तो स्लीप मॉनिटरिंग की डिटेल्स मिल जाते हैं। म्यूजिक कंट्रोल्स भी यहाँ पर मिल जाते हैं। Simply play, pause, next, previous और वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन के म्यूजिक प्लेयर का। साथ में वर्कआउट की डिटेल्स वगैरह भी मिल जाएंगे और वापस से यहाँ पर होम स्क्रीन आ जाती है और राइट में स्वाइप करेंगे तो फिर से यही सारे फीचर्स मिलते हैं। नेक्स्ट ऊपर की तरफ स्वाइप करते हैं तो यहाँ पर दिख जाता है पेयर है कि नहीं smart watch, ब्लू कलर का सिंबल दिखता है ब्लूटूथ का। बैटरी परसेंटेज के डिटेल्स मिल जाते हैं। साथ में यहाँ पर आपको मिल जाती है डेट और डे के details. Raise to wake on off कर सकते हैं, सेटिंग्स मिल जाती हैं। साथ में ब्राइटनेस कंट्रोल्स भी यहाँ पर दिए हुए हैं, डीएनडी ऑन ऑफ कर सकते हैं, एज अ टॉर्च भी इस डिस्प्ले को इस्तेमाल कर सकते हैं। पूरा ही डिस्प्ले वाइट हो जाता है, अंधेरे में काफ़ी काम आ सकता है। बाकी जैसे कि मैंने बताया आपको सेटिंग्स यहाँ शॉर्टकट से भी एक्सेस कर सकते हैं। बाकी मेन्यू एक्सेस करने के लिए सिंपली ऊपर वाले बटन को प्रेस करना है तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे और फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि वर्कआउट मिल जाते हैं, काफ़ी सारे डिफरेंट वर्कआउट मोड्स मिलते हैं, जैसे कि cricket, yoga, hiking, indoor cycling, outdoor walk, indoor run. वापस से बटन को प्रेस करके या फिर राइट में स्वाइप करके बैक आ सकते हैं। वर्कआउट रिकॉर्ड्स भी यहाँ पर मिल जाते हैं, साथ में हार्ट रेट मॉनिटरिंग भी यहाँ पर मिल जाती है, S P O two monitoring यहाँ पर मिलती है। नेक्स्ट यहाँ activity record, sleep monitoring, breath exercise भी मिल जाती है, music control, message, weather, stop watch, timer, alarm, flash light, find my phone का भी ऑप्शन मिल जाता है। बाई चांस फ़ोन कहीं रखकर भूल गए हैं, सिंपली टैप करके रिंग कर सकते हैं अपने फ़ोन के ऊपर।
नेक्स्ट यहाँ कैमरा एक्सेस कर सकते हैं, कैमरा ओपन करके रखिएगा स्मार्टफोन का, सिंपली टैप करके स्मार्ट वॉच के डिस्प्ले के ऊपर फोटो कैप्चर कर सकते हैं। बाकी सेटिंग्स के अंदर यहाँ पर वॉच फेस चेंज करने का ऑप्शन मिल जाते हैं। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के दो वॉच फेस दिए हुए हैं, जिनमें से जो भी आपको पसंद है, डिजिटल वाला या फिर एनालॉग वाला, आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मुझे एनालॉग वाला सही लगा। स्क्रीन टाइम आउट को 20 सेकंड तक एक्सटेंड कर सकते हैं। साथ में नाइट मोड सेट कर सकते हैं, D N D raise to wake को ऑन ऑफ कर सकते हैं, शेड्यूल कर सकते हैं, वाइब्रेशन लेवल को भी एडजस्ट कर सकते हैं, ब्राइटनेस लेवल एडजस्ट कर सकते हैं, power on off, restart, reset के ऑप्शन भी यहाँ पर अवेलेबल है। और अबाउट के अंदर स्मार्ट वॉच की इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो ऊपर वाला बटन तो काफ़ी ज़्यादा काम आया, बैक करने के भी काम आता है, मेन्यू में घुसने के भी काम आता है। बाकी जो नीचे वाला बटन है ये केवल स्पोर्ट्स मोड में एंटर करने के काम आता है, बस एंटर ही कर सकते हैं, इसके ज़रिए वापस भी नहीं आ सकते हैं, स्वाइप करना पड़ेगा या फिर इस बटन को प्रेस करके ही वापस आ पाएंगे जो ऊपर वाला है। तो मुझे ये वाला जो बटन है नीचे वाला बहुत ज़्यादा यूजफुल सा तो नहीं लगा, कस्टमाइजेशन का भी कोई ऑप्शन नहीं मिला। नेक्स्ट हेल्थ मॉनिटरिंग के जो रिजल्ट्स हैं वो मैं बोलूँगा एक्यूरेट से ही मिलते हैं। स्टेप काउंटर मैंने टेस्ट करके देखा, काफ़ी एक्यूरेटली इंस्टेंटली यहाँ पर स्टेप काउंट मिलते हैं स्मार्ट वॉच के अंदर। हार्ट रेट मॉनिटरिंग भी ठीक ठाक तरीके से काम करती है, जो रिजल्ट्स हैं वो काफ़ी एक्यूरेट से लगे मुझे। साथ में जो एस पी ओ टू मॉनिटरिंग है वो भी ठीक ठाक तरीके से काम करती है स्मार्ट वॉच के अंदर, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट नहीं बोलूँगा। और ये एक मेडिकल इंस्ट्रूमेंट नहीं है, सो आपको बहुत ज़्यादा ट्रस्ट भी नहीं करना चाहिए। बाकी जितने भी फीचर्स मैंने आपको बताए, चाहे म्यूजिक कंट्रोल हो, चाहे फाइंड माई फ़ोन हो, चाहे रेस टू वेकअप हो, मतलब कि जैसे ही लिफ्ट करते हैं रिस्ट को वेकअप हो जाता है। बाकी लॉक करने के लिए यहाँ पर बटन नहीं है, सिंपली कवर कर सकते हैं स्क्रीन को, जैसे ही कवर करेंगे तो लॉक स्क्रीन आ जाती है, मतलब कि जो ऑलवेज ऑन वाला वॉच फेस है वो दिख जाता है। सिंपली टैप करके यहाँ पर वेक नहीं कर सकते, बटन को प्रेस करना पड़ता है, ये एक थोड़ी सी दिक्कत लगी। बाकी और जितने भी फीचर्स हैं जैसे कि इंस्टेंट कॉल अलर्ट मिल जाता है, वाइब्रेशन के साथ में साइलेंट कर सकते हैं, कॉल को डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, पिक नहीं कर सकते, बात नहीं कर सकते बिकॉज ऑफ इसके अंदर कोई भी माइक या फिर स्पीकर नहीं है। बाकी जितने भी ऐप्स के नोटिफिकेशन है वो सब आ तो जाते हैं स्मार्ट वॉच के ऊपर इंस्टेंटली, वाइब्रेशन अलर्ट भी मिलता है, लेकिन लाइटअप नहीं होता है, स्मार्ट वॉच नोटिफिकेशन ऊपर नहीं दिखता है। जब आपने ऑलवेज ऑन स्क्रीन ऑन किया हुआ है इसलिए आपको प्रेस करना पड़ता है बटन, नोटिफिकेशन पैनल में जाना होता है, तब यहाँ पर चेक कर पाते हैं नोटिफिकेशंस को। कुछ एक आध बग्स हैं जो मुझे लगता है नॉइस अपडेट के जरिए फिक्स कर देगा। बाकी नॉइस वालों ने जो ऐप है ये भी पहले से ज़्यादा रिफाइन किया हुआ है, काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव इंटरफेस लगा मुझे इसका। काफ़ी सारा डेटा डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में यहाँ पर देख सकते हैं, ग्राफ्स वगैरह में दिख जाता है, वीकली मंथली ईयरली फॉर्मेट में अवेलेबल है। स्टेप काउंटर वगैरह, कैलोरी कितनी बर्न की, कितनी देर तक रात में सोए, हार्ट रेट मॉनिटरिंग 24 आवर्स की है जिसका आपको ग्राफिकल डेटा देखने को मिल जाता है। ब्लड ऑक्सीजन परसेंटेज जब आप चेक करेंगे तभी का यहाँ पर डेटा मिलेगा, मैनुअली जाकर चेक करना पड़ता है। Automatic blood oxygen percentage monitoring नहीं है स्मार्ट वॉच के अंदर। और ऐप के जरिए और भी कई सारे फीचर्स हैं जिनको एक्टिवेट कर सकते हैं, जैसे कि ड्रिंक वाटर रिमाइंडर मिलता है, Automatic heart rate monitoring on off कर सकते हैं, आइडियल अलर्ट मिल जाएगा। बहुत देर से एक ही जगह बैठे हैं तो आपको उठ के घूमने के लिए रिमाइंड करेगा। ये अलार्म वगैरह भी सेट कर सकते हैं। साथ में एप्पल हेल्थ या फिर गूगल फिट के साथ में भी इसको सिंक कर सकते हैं ऐप को, जो कि अच्छी बात है। और डिफरेंट ऐप के नोटिफिकेशंस वगैरह को भी कंट्रोल कर सकते हैं, किस किस ऐप का नोटिफिकेशन चाहिए किसका नहीं। तो ओवरऑल नॉइस फिट ऐप जो है मुझे काफ़ी तगड़ा ऐप लगा। नॉइस वालों ने काफ़ी ज़्यादा काम किया है इस ऐप के ऊपर। नेक्स्ट चार्जिंग और यूसेज टाइम की बात करें तो फास्ट चार्जिंग मिलती है smart watch के अंदर। थर्टी मिनट्स चार्ज करके पाँच दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं और जीरो टू हंड्रेड परसेंट चार्ज करेंगे तो करीब करीब एक घंटा लग सकता है। तो एक बार फुल चार्ज करके smart watch को ब्रांड का कहना है करीब करीब सात दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं बोलूँगा डिपेंड करता है आपके यूसेज पर। बहुत ज़्यादा नोटिफिकेशंस वगैरह आते हैं, बहुत ज़्यादा कॉल्स वॉल्स आते हैं, सभी के नोटिफिकेशंस इसके ऊपर मिलेंगे। वाइब्रेशन को हाई लेवल पर रखा हुआ है, साथ में ब्राइटनेस को भी फुल करके रखा हुआ है। ऐसी और भी कई सारी चीज़ें हैं जिनकी वजह से यूसेज टाइम कम हो सकता है। मेरे यूसेज में मेरे हिसाब से यहाँ पर जो smart watch है इसके ज़रिए मुझे चार से पाँच दिन का यूसेज टाइम बड़े आराम से मिल जाता है, जो कि मैं बोलूँगा इसके डिस्प्ले को देखते हुए और बाकी सारे जितने फीचर्स हैं उनको देखते हुए अच्छा है। फाइनली अगर मैं समअप करूँ तो चार हज़ार रुपये में एक रुपया कम को देखते हुए यहाँ पर जो smart watch की बिल्ड क्वालिटी है वो अच्छी है, डिज़ाइन भी अच्छा है। कुछ छोटे मोटे बग्स हैं जिनको नॉइस को ज़रूर से फिक्स करना चाहिए जितना जल्दी हो सके। बाकी चार हज़ार रुपये के हिसाब से देखें तो यहाँ पर smart watch little bit costly तो लगता ही है, बिकॉज ऑफ ख़ास तौर से ये वाले जो मोटे मोटे बॉर्डर्स हैं ये थोड़े से कम होते तो ज़्यादा अच्छी बात थी। स्टिल मैं बोलूँगा तीन हज़ार पाँच सौ के अप्रॉक्स अगर आपको मिल रहा है या फिर उससे कम में मिल रहा है तो ज़रूर से आप इसको बाय कर सकते हैं। मेरे तरफ से एक पिक है। बाकी आप बताना मत भूलेगा आपको कैसा लगा ये वाला smart watch नीचे कमेंट्स में जाकर। वीडियो पसंद आए तो Like कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं। जिसको भी ये वाला smart watch चाहिए या फिर इसी तरह का कोई smart watch ढूंढ रहा है उसके पास, चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye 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 bye.